नमस्कार, मैं हूं मनोज कुमार और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Mr Manoj Anchor। तो आज के दिन की ये दूसरी न्यूज़ बुलेटिन मैं आप लोगों के लिए लेकर आ रहा हूं और ये दूसरी न्यूज़ बुलेटिन ले आने का कारण ये है कि बक्सर ज़िला प्रशासन ने हमारे ज़िले में 18 नए संक्रमण की पुष्टि की है। हालांकि बिहार के जिन 36 ज़िलों की रिपोर्ट पहली बार सौंपी गई थी उनमें बक्सर ज़िले में 27 संक्रमण की पुष्टि की गई थी, लेकिन बक्सर ज़िला प्रशासन ने 18 बोला है। इन 18 संक्रमण में से 14 प्रॉपर बक्सर के हैं, 4 बाहर के हैं। तो इस प्रकार से बक्सर ज़िला और ख़ास तौर से बक्सर टाउन कोरोना से लगातार संक्रमित होते जा रहा है। एक ऐसा टाइम था कि बक्सर टाउन में कोरोना था ही नहीं। सबसे पहले बक्सर ज़िले में हमारे dumraon प्रखंड से संक्रमण की पुष्टि हुई थी, जब नया भोजपुर संक्रमित हुआ था। बक्सर टाउन में कोरोना पहुंचते पहुंचते देर हुआ, लेकिन देर तो हुआ, लेकिन एक बार जो पहुंच जाने के बाद ये लगातार अपने पांव को पसार रहा है। अभी का जो खबर है ये बक्सर के नगरवासियों के लिए ज़्यादातर चिंताजनक है और साथ ही साथ आपको जागरूक करने वाला भी है। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि किन-किन क्षेत्रों से ये संक्रमण आया है, पहले आप ये जान लें। अगर हम बक्सर टाउन की बात करें तो बक्सर नगर के जिन मोहल्लों से कोरोना संक्रमण की पुष्टि हुई है उनमें एक पेशेंट है बारी टोला से, एक अंबेडकर चौक, एक बाजार समिति रोड, एक गोलंबर के समीप से है, सिंडिकेट के समीप से एक है, वीर कुंवर सिंह से एक पेशेंट है, जबकि कोइरपुरवा से 3 पेशेंट्स हैं। हॉस्पिटल रोड के न्यू एरिया से एक पेशेंट है, नया बाजार वार्ड नंबर 7 से एक पेशेंट है, गोपाल नगर चकिया में एक पेशेंट है तथा गजाधरगंज में एक व्यक्ति को कोरोना संक्रमित पाया गया है। इसके अतिरिक्त चौसा में 3 और एसपी कोठी में एक संक्रमण की पुष्टि हुई है। तो ये कुल मिलाकर 18 नए संक्रमण की पुष्टि हुई, जो कि हमारे बक्सर ज़िले को एक बार फिर से अलर्ट पे रख रहा है। अब आप जितने भी बक्सर नगरवासी हैं, आपको यहाँ पर अपनी समझदारी, अपना विवेक और अपने धैर्य का परिचय देना है। आपको यह समझना है कि स्थिति अभी गंभीर है, खासतौर से आपके लिए। आप स्वयं को अपने घर तक सीमित रखें और क्राउड्स को अवॉइड करें। न केवल आप बल्कि आप अपने परिवार के सदस्यों को भी यही सलाह दें। यदि आपके नगर घर के आसपास के ऐसे लोग हैं जो कि लगातार क्राउड्स इकट्ठा करते हैं, आप उनको भी समझाएं, क्योंकि उनकी सुरक्षा में ही आपकी सुरक्षा निहित है। तो अभी क्या सिचुएशन डराने वाला ज़रूर है, लेकिन फिर भी मैं अपील करूंगा आप सभी लोगों से कि कोरोना से जो भी पेशेंट पीड़ित होता है वो ठीक हो जाता है। ज़्यादा चिंता नहीं करना है आपको। हाँ, अपने आप को सतर्क अवश्य रखना है। हमारी सतर्कता ही हमारा बचाव है। लगातार कोशिश कर रही है ज़िला प्रशासन, इसी कोशिश के तहत 17 तारीख तक लॉकडाउन को बढ़ा दिया गया। अभी ये और भी एक्सटेंड हो सकता है जिस गति से कोरोना बढ़ रहा है। तो यदि आप चाहते हो कि हमारा ये लॉकडाउन जल्दी ख़त्म हो और हम फिर से सामान्य जीवन जी सकें, तो हम सभी जिलेवासियों को अपने अपने भूमिका का निर्वहन करना होगा।
हम सतर्क होंगे तो कोरोना पर रोक लगेगी, कोरोना पर रोक लगेगी तो फिर हमारा जनजीवन सामान्य हो पाएगा। तो आइए हम पूरे धैर्य और संयम के साथ संपूर्ण बक्सर के वासी इस कोरोना से लड़ते हैं, कोरोना से बचते हैं और अपनी सुरक्षा करते हुए कोरोना को अपने ज़िले से दूर करते हैं। आप सकुशल रहें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, कोरोना से बचे रहें, ऐसी हमारी मनोकामना है। धन्यवाद।